मध्य प्रदेश के धार मांडू के पास 6 फरवरी को ज्ञात लोगों ने नाबालिग छात्रा की निर्मम हत्या कर दी थी और उसके शव को सुनसान जगह पर फेंक दिया था, जिसकी शिनाख्त हो गई है, लेकिन आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। इसको लेकर कई समाज संगठन के लोगों ने नालछा में रैली निकालकर राज्यपाल के नाम तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में मांग की गई कि जल्द से जल्द दोषियों को पकड़ा जाए और उन्हें कड़ी सजा दिलाई जाए ताकि भविष्य में ऐसी घटना दोबारा न हो। साथ ही लोगों ने पीड़िता के परिवार वालों को आर्थिक सहायता प्रदान करने की मांग की है। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर दोषियों को जल्द पकड़ा नहीं गया तो शीघ्र आंदोलन किया जाएगा। धार से संवाददाता जितेंद्र वर्मा की रिपोर्ट।
ये जो घटना विगत 7 दिनों के पूर्व हुई थी, निश्चित रूप से निंदनीय है और इस प्रकार का जघन्य अपराध यह मानवता को समाप्त कर रहा है। इसलिए जो ये दोषी है, जिन्होंने ये कुकृत्य किया है, उन लोगों को प्रकरण दर्ज कर कर उन्हें फांसी की सजा दी जाए। जिस प्रकार से निर्भया के साथ में हुआ, ऐसा ही इस बालिका के रोशनी के साथ में हुआ है और यह संपूर्ण समाज, हिंदू समाज, सबके साथ में यह बहुत बड़ी दुखद घटना है। इसमें निश्चित रूप से जो दोषी है उनको सजा मिलना चाहिए।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।